नेक्स्ट है कोशन नमबर 2 कोशन नमबर 2 में बुला गया है यह गीवन एक्वेशन है और यहां पर इंटेक्रीटिंग फैक्टर क्या होगा इंटेक्रीटिंग फैक्टर कैसे निकलते हैं को में और ये मोट्स साइट पे haven X अचिपाट करतया है कि तो यह क्या होगा 3 अच्पर 117 आगे और अच्छा तो इंटेक्रीटिंग फैक्टर क्या होगा एत्वी बर इंटिएर्शन वे Hmm एक्वेश खणक्रीटि फैक्रीटेक्वारी फिरेश खण कि दी एक्स इस इकल स्टू कि इतु दी पावर थ्री एक्स प्लस कि लोग एक्स को कि अच्छा तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं इतु दी पावर थ्री एक्स इंटु दी पावर लोग एक्स यह क्या होगा यह होगा एक्स ठीक है और यह इतु दी पावर थ्री एक्स तो क अप्शन अप्शन एक ट्रू ओके नेक्स्ट नमबर थी इसका जनरल सोलेशन निकलने के लिए हमें बोला गया है ठीक है तो हम लेट करेंगे एक्स इकल टू इटू दी पावर जेट अच्छा तो यहां से क्या आएगा और देश देश Vereinus 5 देश प्लस नाइड आएगागा ड्षट स्कया माइनस दी देश पावर चल्स नाइड होजा Buddh इस फिपनाऋ दी देश पनाइक जासम देश IgA exercise 2द 4द ईख गदज फिसे एगने přिस्ट एग थको सुखगरे सित जढने टे सुखगर य Yasmin को सिरुग गो सद्ट जढने Yourकad यervärए जाय यद एगा सिता हुल कर यरे 3 एमस्टistic on the 感じ्मा पाहर यडिखिए 3,3 सित ट C1 plus C2 X नहीं होगा यहापर Z होगा E to the power 3Z अच्छा तो यह क्या होगा C1 plus C2 Z क्या है यहापर Z क्या होगा log X equal to Z होगा Z है log X और E to the power 3X क्या होगा 3Z it is equal to X Q अच्छा तो आप ओप्षन देखते कौन साथ रूप है यह ओप्षन नमबर B is true ठीक है नेक्स्ट इबन है क्वेशन नमबर 16 16 का A है यह अच्छा पहले हम इसका solution हमें निकलना होगा तो पहले हम CF निकलेंगे CF कैसे निकलेंगे यह क्या है इससे हम लिख सकते है 10 स्कार माइनस 1 Y equal to 0 अच्छा तो 10 स्कार माइनस 1 equal to 0 तो D क्या होगा plus minus 1 तो यहां से CF क्या होगा Y C equal to 2 होगा C1 into e to the power minus X plus C2 into e to the power X अब देखिए D I क्या होगा Y P equal to 1 Y D square minus 1 X sin X plus X into e to the power X OK अच्छा देखिए X sin X जो है अच्छा sin X को हम ऐसे लिख सकते है imaginary part of e to the power X इस तरह से लिख सकते है तो imaginary part of e to the power X OK sin X को अच्छा तो यहां से हम लिख सकते है imaginary part of 1 by D square minus 1 X sin X OK plus 1 by D square minus 1 X into e to the power X OK अच्छा जेखिए imaginary part of X sin X X into e to the power X X अच्छा तो यह क्या होगा imaginary part of X into e to the power X e to the power X e का function को अगर हम बाहर निखा लेंगे तो क्या आएगा e to the power X into 1 by D square minus 1 तो यह होगा D plus i whole square minus 1 X रहेगा यहाँ पर plus यहाँ से e to the power X क्या लाएँगे तो e to the power X 1 by D plus 1 whole square minus 1 X तो imaginary part of e to the power X e to the power X यहाँ से रहेगा क्या रहेगा यहाँ से यहाँ से आथर हम ब्रेक करेंगे तो क्या होगा r square plus 2 di minus 2 X तो imaginary part of e to the power X ओके by अगर हम यहाँ से minus 2 common लेते है तो क्या आएगा 1 minus 2 d square plus 2 di by 2 whole inverse X इसे अगर हम ब्रेक करेंगे ठीक है तो क्या होगा 1 plus t square plus 2 di by 2 plus continue x तो imaginary part of e to the power i x by minus 2 तो यह होगा X X होगा plus 0 plus 2 2 x को एक पर derivative करेंगे x करेंगे x करेंगे तो आएगा 1 आएगा 2 i होगा by 2 यह होगा imaginary part of e to the power i x by minus 2 x plus i ok अच्छा इसे हम break करते है इसके बाइट को cos x plus i sin x x plus i by minus 2 ip imaginary part of इसके साथ इसका multiply करेंगे तो क्या आएगा x cos x minus sin x plus i into cos x plus sorry x sin x by minus 2 ok तो इसे इमाजिनेरी पार्ट कौन सा होगा यह होगा cos x plus x sin x by minus 2 ok अच्छा अब देखते हैं इस पार्ट को यह कैसा होगा यह होगा e to the power x by d square plus 2d x ok यहां से हम e to the power x d को common लेते हैं तो क्या आएगा d नहीं sorry 2d को हम common लेते तो क्या आएगा 1 plus d by 2 whole inverse x ok e to the power x by 2d 1 minus d by 2 होगा plus चलता जाएगा x plus e to the power x by 2d यहां से क्या आएगा 1 minus 0 ok sorry 0 नहीं half plus यह पर 1 by t है मतलब इसका integration होगा e to the power x by 2 तो क्या होगा x square by 2 minus x by 2 ok तो यहां से हम क्या लिख सकते है यह क्या होगा e to the power x by 4 2 common लाया हमने half common लिया x square minus x ok अच्छा ठीक है तेखें यह क्या है यह है yp तो y क्या होगा yc plus yp yc क्या है c1 e to the power minus x plus c2 e to the power x यह है yc plus yp cos x plus x sin x by minus 2 plus e to the power x by 4 x square minus x ok यह है y तो y dash करेंगे तो क्या आएगा minus c1 e to the power minus x plus c2 e to the power x plus यहाँ से आएगा x cos x आएगा by minus 2 ok plus 1 by 4 e to the power x x into x square x square x square minus plus x plus x minus 1 ok अच्छा ठीये तो y 0 क्या आएगा हमें given है क्या y 0 equal to 1 equal to यहापर हमें x के जगा हम 0 put करते हैं तो क्या आएगा c1 plus c2 आएगा plus यहापर आएगा 1 1 by minus 2 यहापर आएगा 0 तो क्या रहा है this implies c1 plus c2 क्या हो रहा है equal to 1 plus half मतलब 3 by 2 अच्छा अब y dash 0 के जगा हम 0 put कर रहे है यहापर x के जगा हम 0 put कर रहे है y dash 0 क्या है 1 है तो minus c1 plus c2 plus 0 plus 1 by 4 यह है 1 minus 1 तो यह क्या हो रहा है minus c1 plus c2 equal to 5 by 4 अच्छा अगर हम इस इन दोनों एक्वेशन को y क्या आ रहा है y है therefore y equal to c1 क्या है 1 by 8 1 by 8 1 by 8 minus x e2 क्या है 11 by 8 e to the power x plus cos x plus x sin x by minus 2 plus e to the power x by 4 into x square minus x यह है solution यह है हमारा given differential equation इसे solve करना होगा तो देखते हम यह exact होगा यह नहीं होगा ठीक है तो यह है m यह है n अच्छा तो आइदर 2 sin x plus 12 y cube sin x into cos x और del x करेंगे तो क्या आएगा यहासे del x आएगा यहासे आएगा 8 y cube 2 शरी यहासे 8 आएजाएगा cos x into sin x minus sin x के साथ minus cancel होगा है और यहाँ पर जो minus minus plus हो जाएगा sin x ओके अच्छा देखे del m del y और del m del x तो नो equal नहीं है तो इसका मतलब भी exact नहीं है तो इससे हम कुछ और तरके से solve करना होगा कैसे करेंगे देखे जहाँ पर जो आएफ होगा ठीक है जो आएफ होगा आएफ क्या होगा लिखते हैं इसका जो result आएगा ठीक है वो होगा जो आएफ नहीं होगा जो इसे हम आएफ लिखेंगे वीटुदी पावर एक्टिकेशन ये ये जो जो result देगा इसे हम जहापत लिखेंगे तो क्या result लेते हैं देखते हैं माइनन कर रहा है तो क्या रहा है आ रहा है संस्क्स फॉर हु वाइफ यूब संस्क्स इंतु एफिदेफ वाइफ है पाइफ N है एक्न क्या है माइनस फॉर हुआ ही कोस अल्यार x plus cos x अच्छा तो यहां से क्या हो रहा है यहां से अगर हम common ले रहे हैं उपर से अगर हम sin x को common लेते हैं तो रहेगा क्या 1 plus 4y cube ठीक है 4y cube cos x और नीचे से अगर हम cos x को common लेंगे तो क्या आएगा 4y cube cos x plus 1 यह यह cancel बचेगा common minus 10x अच्छा अब देखिए तो if क्या होगा e to the power integration minus 10x dx तो यह क्या होगा e to the power log cos x यह होगा i difficult to cos x okay तो अब अचर हम i difficult to cos x cos x को अगर हम यह given equations से multiply करेंगे तो given equation किसे multiply करेंगे तो यह exact बन जाएगा तो क्या से क्रेंगे तो यह होगा को स्क्राइब एक्स ठीक है इंटिक्रेशन डी एक्स अच्छा यह क्यों होगा इंटिक्राइब एक्स अच्छा अब देखिए यहां पर जो एक्स का फंक्शन होगा उसे हम कैंसल करेंगे तो यह यहां पर को से करतक है तो इसका कई सब्सक्राइब यह गए तो इसका मतल्य पूरा भी सम कैंसलों चेँ क्लिए अच्छा कि बचेंग अर्ट करें यहां पर नंवा को कॉन्ट यह तो मितेल ऊंच 1 अक्ट हbor आप टो यह तो कि मिंदल् 2x होगा dx प्लास 3y2 ती पावर 4 तील ग्रेव को स्टुटीप को स्कॉयार एक्स ठीक है को स्कॉयार एक्स को स्कॉयार एक्स डी एक्स साइन डी एक्स को हम लिख सकते है सब्सक्राइब एक माइनस आयेगा एक माइनस ऑच्चा तो इससे हम लिख सकते है मैनस य य गाई दू श को स्कॉयार नहीं होगा वाई बाई दूकास् टू एक्स है माइनस 3 y to the power 4 यह से होगा cos cube x by 3 ओके इस इकल स्टू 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 इहाँ पर 0 नहीं होगा यहाँ पर एक constant c होगा constant c तो माइनस स्टू यह पर माइनस c ले ले हैं तो यह माइनस माइनस कैंसल हो जाएगा y by 2 cos 2x minus y to the power 4 cos qx equal to c ओके